हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope so के अच्छे ही होंगे। एक बार फिर से हम आपके सामने आ गए हैं एक बेहतरीन सेशन के साथ। बच्चों, मैं यानी शैलेंद्र शर्मा आपके सामने physics को बहुत अच्छे से फील कराने के लिए आपके सामने फिर से आ गया हूं। जैसा कि हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम क्लास 11th की physics को बेसिक से टॉप लेवल तक सारे क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट, सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से फील कर रहे हैं। उसी सीरीज में आपके सामने आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है, लास्ट टॉपिक में हमने आपको वर्क को फील कराया, उसके क्वेश्चंस कराए, फिर एनर्जी को कराया, एनर्जी के क्वेश्चंस कराए, और आज हमारा उसी कैटेगरी में जो टॉपिक है उसका नाम है बेटा जी क्या, पावर। आज हम बात करने वाले हैं पावर की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी बच्चे को physics सिखा सकता है। बहुत अच्छे से फील करते हैं बच्चों आज की बातों को। पावर को कैपिटल पी से रिप्रेजेंट करते हैं हम और इसके बारे में सीखते हैं सारी बातें। पावर ऑफ अ पर्सन और machine is defined as the rate at which work is done और एनर्जी इज ट्रांसफर। मीन्स जिस rate से वर्क हो रहा है या जिस rate से एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, भाई वर्क होगा तो एनर्जी ट्रांसफर तो होगी ना, होगी ना, तो भाई वो उस rate को बोलते हैं पावर। यानी आप समझिए कि वर्क हो रहा है तो ओनली एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, लेकिन जिस rate से यानी टाइम के अकॉर्डिंग वर्क हो रहा है तो फिर उसे बेटा क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पावर। एक और कॉन्सेप्ट यहां लिख सकते हैं और या फिर अपन ऐसे लिख सकते हैं rate of doing work, rate of doing work और चेंज इन एनर्जी। वर्क होगा तो एनर्जी में तो चेंज होगा ही सही ना, हाँ, तो rate ऑफ डूइंग वर्क और change in energy is called power. जिस rate से वर्क हो रहा है या एनर्जी चेंज हो रही है उसी rate को क्या बोलेंगे बेटा, पावर बोलेंगे। पावर इज इक्वल टू हो जाएगा D W upon D T. यहां डब्ल्यू जो है बच्चों ये क्या है, वर्क है। और वर्क क्या होता है बच्चों, वर्क होता है F vector dot S vector, force dot displacement. तो अगर हम यहीं पर रख देंगे तो power is equal to F तो बाहर आ जाएगा और ये बचेगा बेटा अपने पास D S over D T. और बेटा D S over D T क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट का डिफ्रेंशिएशन करते हैं अपन टाइम के रेस्पेक्ट में, तो अपन को क्या मिलती है, वेलोसिटी मिलती है। तो पावर इज इक्वल टू हो जाएगा बच्चा F vector dot V vector, या इसको बोल सकते हैं एफ वी कॉस थीटा, यानी फोर्स और वेलोसिटी के स्केलर प्रोडक्ट को अपन पावर बोलते हैं। बेटा जी ये जो पावर है ये कैसी क्वांटिटी होती है? स्केलर क्वांटिटी होती है, इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। अगर हम बात करें पावर की एस आई यूनिट के बारे में, तो इसकी एस आई यूनिट होती है बेटा वॉट, डब्ल्यू ए डबल टी, जिसको अपन जूल पर सेकंड भी बोलते हैं। अगर हम बात करते हैं इसकी सी जी एस यूनिट के बारे में, सॉरी इसकी अगर एक और यूनिट होती है तो वो होती है हॉर्स पावर। एक horse power is equal to होता है 746 वॉट, ये भी इसी की यूनिट होती है बेटा। इसके अलावा अगर हम इसके डायमेंशन फॉर्मूला की बात करते हैं तो डायमेंशन फॉर्मूला होता है इसका M L two T minus three, work upon time से। ये सब बातें आपको ध्यान रखनी है पावर के रिगार्डिंग। तो rate ऑफ डूइंग वर्क है पावर, पावर के दो फॉर्मूले हैं, एक तो हम फोर्स वर्क अपॉन टाइम कर सकते हैं या फोर्स डॉट वेलोसिटी, यहाँ से भी अपन पावर फाइंड कर सकते हैं। तो दोनों में से जिस फॉर्मूले की नीड हो आपको, आप उस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। बेटा जी ये जो यहाँ डी एस ओवर डी टी है, यहाँ जो वेलोसिटी है वो इंस्टेंट वेलोसिटी है। तो ये जो पावर का जो फॉर्मूला है ना अपने पास, ये भी कौन सा वाला है? इंस्टेंट वाला है। मीन्स ये इंस्टेंटनियस वेलो पावर है, इंस्टेंटनियस पावर है बेटा, जो किसी एक पर्टिकुलर टाइम पर एक इंस्टेंट पर होती है, वो वाली पावर है इंस्टेंटनियस पावर, है ना। जैसे तुरंत पावर अपना अप्लाई करते हैं वो वाली पावर है ये। इसके अलावा एक एवरेज पावर होती है, वो होती है total work upon total time, हाँ, total work upon total time, ठीक है। अभी हम बात करते हैं, पहले आप इसको फटाफट से नोट कीजिए, सारी बातें फील कीजिए इसके बारे में, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा पॉज करके इसको अच्छे से।
अरे ये फ़ोटो बनानी है।
अब अपन आगे बढ़ रहे हैं आप लोग। देखो इसको पढ़ने का एक और सेंस है, आप कुछ इस तरीके से पढ़ा करिए। जैसे मान लो अब आपने ये पढ़ लिया, ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, आप इसको पॉज कर दें, पॉज करके पहले इस बात को अच्छे से फील करके नोट करें, तब आगे वीडियो को फिर स्टार्ट करें, ठीक है। इस तरीके से आप पढ़ाई किया करो, बहुत अच्छा मजा आएगा आपको। और पेन और पेपर लेके पढ़ाई करें, सारी चीज़ों को लिखें, फैक्ट बनाएं, वहाँ पर नोट्स बनाएं, दोबारा से क्रिएट करें, तो बहुत अच्छे से मजा आएगा। पढ़ें तो तरीके से पढ़ें, ऐसे कोई ना पढ़े कि मान लो ऐसे यूँ करके ऐसी मूवी देख रहे हैं, इस तरीके से पढ़ रहे हैं ना, कोई फायदा नहीं है फिर उसका स्टडी का, ठीक है। आप लोग इस बात को समझें।
लिख दूँ इसमें से
अब इसमें कुछ एक और कॉन्सेप्ट हमारे पास आता है, वो ये है, if a body of mass
होते रहते हैं। क्या कर सकते हैं होते रहते हैं।
m is being taken up to h height, then फिर उस कंडीशन में बच्चों एवरेज पावर
इसका नाम वैसे तो वो है, उसका पूरा नाम नहीं है।
वो हो जाएगी टोटल वर्क
सूती है वैसे तो उसका नाम। एक मिनट
अपॉन टाइम। तो बेटा टोटल वर्क क्या हो जाएगा? माँ जी का हलवा और साथ में टन टना टन। तो जब एम मास की बॉडी को एच हाइट पर आप ले जाएँगे टी टाइम में, तो भाई क्या होगी पावर? माँ जी का हलवा टन टना टन। डायरेक्ट हम यहाँ से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं इस वाले फॉर्मूले से भी। तो पावर के दो फॉर्मूले हैं, इंस्टेंट के लिए अलग और एवरेज पावर के लिए अलग। सर हमें कैसे पता चलेगा इंस्टेंट पूछा है या एवरेज पूछा है? और बेटा अगर क्वेश्चन में डायरेक्ट ये बोले पावर फाइंड करो, व्हाट फाइंड पावर, तो आपसे इंस्टेंट ही पूछ रहे हैं। एवरेज की अगर पूछेंगे तो वहाँ बोलेंगे फाइंड एवरेज पावर, वो क्वेश्चन से पता चल जाएगा। जब क्वेश्चन होगा तो वहाँ दोनों टाइप के क्वेश्चन आएँगे, आप अच्छे से उस क्वेश्चन को फील कर सकते हैं। क्लियर? मैं दोनों टाइप के क्वेश्चन को आपको फील कराता हूँ, आप अच्छे से पहले इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, और मैं आपको दोनों टाइप के क्वेश्चन फील कराता हूँ। क्लियर? नो प्रॉब्लम बेटा, डोंट फिकर डियर, शैलेंद्र सर इज हियर। यहाँ फील कराते हैं आपको इस वाले क्वेश्चन से पहले। क्वेश्चन क्या है? If force F vector is equal to two I cap minus three J cap plus K cap newton displace a body from point A 1 comma minus 2 comma 3 to B 2 comma 1 comma 1 in 10 second, then find power
है भी नहीं।
applied by force on body. अब यहाँ ओनली आपसे पावर वर्ड बोला है बच्चा, तो आपको कौन सी वाली पावर फाइंड करनी है, फिर इंस्टेंट वाली पावर फाइंड करनी है। सीधे सीधे क्वेश्चन सॉल्व करना है। बोलो कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको क्वेश्चन में सब दे रखा है। सबसे पहले अपन यहाँ निकालते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो फाइनल पोजीशन क्या है, बी, तो O B vector minus O A vector, position में चेंज ही डिस्प्लेसमेंट होता है। टू है यहाँ पर, यहाँ कितना है वन, तो टू माइनस वन करेंगे तो वन बचेगा और यहाँ कौन आएगा, वन इंटू आई। फिर यहाँ है वन, यहाँ कितना है माइनस का टू, तो वन माइनस माइनस टू करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन माइनस माइनस टू करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, मीन्स फिर हो जाएगा प्लस का थ्री जे। फिर वन और थ्री, वन माइनस थ्री करेंगे तो माइनस का टू आएगा और यहाँ पर कौन आ जाएगा, के आ जाएगा। तो ये वाली बात हो गई है, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हो गया है बच्चा। फोर्स वेक्टर हमारे पास ऑलरेडी है ही सही, ये रहा बेटा फोर्स वेक्टर, डिस्प्लेसमेंट यहाँ आ चुका है। तो जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों मेरे पास हैं तो मैं फिर यहाँ से क्या फाइंड कर लूँगा, वर्क फाइंड कर लूँगा। वर्क होता है बेटा W is equal to F vector dot S vector, F vector dot S vector. हाँ बेटा, यहाँ आई का कोफिशिएंट क्या है टू, यहाँ आई का कोफिशिएंट क्या है वन, तो वन टू वहां आएगा, वन यहाँ आ जाएगा। यहाँ आई का कोफिशिएंट है थ्री माइनस का, यहाँ है प्लस का थ्री, वो है प्लस का वन माइनस का टू, तो वन इंटू टू। ये देखो बेटा, इस तरीके से हमने वर्क फाइंड किया है। तो बोलो वर्क कितना निकल के आएगा बेटा, यहाँ से वर्क इज इक्वल टू आएगा two minus nine minus two, minus से माइनस कट जाएगा तो वर्क की जो वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस का नाइन जूल। अब वर्क आ गया माइनस का नाइन जूल। नाउ अब हमसे क्या पूछ रहे हैं, पावर पूछ रहे हैं। तो पावर क्या होती है, वर्क अपॉन टाइम होती है। तो वो हो जाएगी माइनस का नाइन अपॉन जी टी की वैल्यू है टेन, तो आंसर आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट नाइन और आंसर किस में आएगा बेटा, पावर का वॉट में आएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले अपन ने पोजीशन वेक्टर में को माइनस करके डिस्प्लेसमेंट निकाला, फिर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट करके अपन ने वर्क निकाला। यहाँ तक की बातें हम पहले भी आपको सिखा चुके हैं जब हम वर्क से क्वेश्चन करा रहे थे, और उसके बाद फिर उस वर्क में टाइम से डिवाइड करना था और पावर हमारे पास आ गई।
तो ऐसे क्वेश्चंस को इजीली अपन सॉल्व कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको फील करा रहा हूँ सारी बातें, आप अच्छे से समझें, फील करें और एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से अप्लाई करें। क्या आप लोग ऐसा कर पाएंगे भला? फटाफट से इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट लें, पॉज करके सारी चीज़ों को समझें। क्लियर? तो एक तो इस टाइप का क्वेश्चन आता है, आप लोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को। अब देखो बेटा, अब इसके बाद ये वाले क्वेश्चन हमारे पास आ जाएंगे, तो हम देखो ये वाला क्वेश्चन फिल करते हैं जो हम यहाँ लिख के लाए हैं आप लोगों के लिए। क्वेश्चन में बोला है an object of mass m moves horizontally increasing in speed from 0 to v in time t. The power necessary to accelerate the object during this time period is. बेटा आपको देखो यहाँ पर एक्सेलरेशन क्या दे रखा है, एक्सेलरेशन हो जाएगा v minus zero upon t, यानी एक्सेलरेशन हो जाएगा बच्चों v अपॉन टी। बेटा जब एक्सेलरेशन v अपॉन टी हो चुका है तो बच्चों फिर फोर्स क्या हो जाएगा, फोर्स होता है m इंटू ए। तो बेटा m तो m और एक ही जगह v ओवर टी, तो फोर्स हो गया m v अपॉन टी। अब अपन को बेटा पावर चाहिए, तो पावर क्या होती है बच्चा, पावर होती है फोर्स इंटू वेलोसिटी। तो बेटा एक वेलोसिटी और आ जाएगी, तो m v square over T, और ये इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा बेटा जी, आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को इजीली सॉल्व करा सकते हैं, आपको फील करा सकते हैं, सारी बातों को बहुत अच्छे से आप लोग समझते रहिए। पॉज करके स्क्रीनशॉट लीजिए और सारी चीज़ों को फील कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको लेके चलते हैं बच्चा, फिर आ गया है ये वाला क्वेश्चन, ध्यान से समझोगे इस वाले क्वेश्चन को। A 60 horse power electric motor, एक 60 हॉर्स पावर की इलेक्ट्रिक मोटर है, तो बेटा पावर कितनी गिवन है क्वेश्चन में, पावर गिवन है क्वेश्चन में कितनी है बेटा, 60 हॉर्स पावर है। 60 इंटू हॉर्स पावर होता है 746, और ये आंसर किसमें आएगा, वॉट में आएगा। उसके बाद बेटा लिफ्ट करती है maximum total load of capacity 2000 KG, यानी मास दे रखा है आपको 2000 केजी का।
Foundation सामान्य पढ़ाते हैं।
If the friction force on the elevator is 400 newton, जो फ्रिक्शन है वो कितना है 400 न्यूटन का, इस पर फ्रिक्शन फोर्स भी लग जाता है। The speed of elevator at full load is close to. Okay बेटा, तो स्पीड कितनी हो जाएगी? अब देखो बड़ी सिंपल सी कहानी है कि जैसे मान लो एम मास को ये ऊपर ले जाएगी, तो इस पर नीचे एक तो फोर्स कौन सा लगेगा बेटा, फ्रिक्शन फोर्स लगेगा।
Foundation और ये बाकी ये तो इसको जो Foundation थी
और साथ ही साथ उस पर नीचे और कौन सा फोर्स लगेगा? ग्रेविटेशनल फोर्स mg लगेगा। तो इसको ऊपर ले जाने के लिए जो रिक्वायर्ड फोर्स है उस फोर्स के पास दो चीजें होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो हम रिक्वायर्ड फोर्स निकाल लेते हैं बेटा जी। तो रिक्वायर्ड फोर्स जो आएगा अपने पास,
कभी कोई भी क्लिप डाल दी
रिक्वायर्ड फोर्स जो आएगा, जो जिससे इसको ऊपर की तरफ ले जाना है बेटा जी, वो रिक्वायर्ड फोर्स यहाँ पर कितना आएगा? रिक्वायर्ड फोर्स आएगा capital F is equal to कितना कितना फ्रिक्शन वाला फोर्स भी अपोज में लगा रहा है तो उसको भी बैलेंस करना होगा, प्लस एम जी को भी बैलेंस करना पड़ेगा।
एक वो डालना और एक कि लेकिन
इन दोनों को बहुत अच्छे से हम यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद की बात समझो बेटा, फ्रिक्शन फोर्स कितना है यहाँ पर 400 न्यूटन गिवन है, तो 400 हो जाए, सॉरी 4000 हो जाएगा। एम की वैल्यू कितनी है बेटा जी? एम की वैल्यू है 2000 और साथ में कौन है, जी की वैल्यू कितनी है 10। तो बेटा ये 20,000 और 4, तो टोटल फोर्स निकल के आएगा बेटा 24,000 न्यूटन। टोटल फोर्स कितना है जो मोटर को अप्लाई करना है इसको ऊपर करने के लिए, 20,000 न्यूटन। अब आप इसके बाद सॉल्व करेंगे आगे की बात, उसको फील करो बेटा। पावर इज इक्वल टू क्या होता है? पावर इज इक्वल टू होता है फोर्स इनटू वेलोसिटी। तो यहां से अगर हम वेलोसिटी फाइंड करेंगे तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा, फोर्स अपॉन पावर हो जाएगा। यहां पर फोर्स कितना है, 24,000 है, और पावर कितना है बेटा, पावर है 60 इंटू सेवन फोर्टी सिक्स, और यहां से सॉल्व करके जो आंसर आएगा वो मीटर पर सेकंड में हो जाएगा। क्लियर? तो वो ही आपसे पूछा था स्पीड ऑफ एलिवेटर, मतलब किस स्पीड से एलिवेटर जो है वो ऊपर जाएगा, तो वो हमने निकाला। सबसे पहले हमें क्वेश्चन में जो दे रखा था पावर और मास दे रखा था, फ्रिक्शन दे रखा था, तो अगर इस बॉडी को ऊपर लेके जाना है फोर्स लगाकर तो उसको दो फोर्स को बैलेंस करना होगा बच्चा। एक तो फ्रिक्शन फोर्स को बैलेंस करना होगा, एक एमजी वाले फोर्स को बैलेंस करना होगा। इन दोनों फोर्सेस को बैलेंस करके बॉडी एफ फोर्स को लेकर ऊपर जाएगी। तो जो रिक्वायर्ड फोर्स होगा वहां पर बेटा जी वो होगा friction force plus MG. Friction force कितना है, 4000 हो गया, एम जी, एम की वैल्यू ये, जी की वैल्यू 10 लगाया, तो रिक्वायर्ड फोर्स इतना है। अब अपन जानते हैं पावर इज इक्वल टू होता है फोर्स इनटू वेलोसिटी, तो फिर velocity is equal to force upon power हो जाएगी। एक सेकंड, हाँ उल्टा कर दिया इसमें अपन, पावर अपॉन फोर्स होगा, सॉरी छी छी, ये हो जाएगा पावर अपॉन वेलोसिटी।
Power upon force, sorry power कितनी है, पावर दे रखी है अपन को, कितनी हमने फाइंड की है, 60 इंटू सेवन फोर्टी सिक्स, और फोर्स कितना गिवन है, फोर्स निकाला है अपन ने 24,000। इसे सॉल्व करेंगे, जो आंसर आएगा वो मीटर पर सेकंड में होगा। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। पॉज करिए, फील कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और नोट्स प्रिपेयर कीजिए। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए बेटा। आपको पॉज करके पहले उसको फील करना है, तब आगे बढ़ना है। इसलिए वीडियो आपके पास रिकॉर्डेड डाली जा रही है, तो आप क्वेश्चन को फील करते जाएँ और फिर आगे उन चीज़ों को देखते चले जाएँ। क्लियर है? तभी आप बहुत अच्छे लेवल पर पढ़ाई कर सकते हैं। ओके, तो ये सब बातें अपने पास फिनिश हो गई हैं पावर से रिलेटेड। अब हम आपको लेके चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे पास, वो है COLLISION। COLLISION क्या है, कैसी कैसी बातें करते हैं COLLISION में, वो सारी बातें हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। बहुत फील करेंगे COLLISION के बारे में। सबसे पहली बात तो ये बेटा, COLLISION का मीन्स होता है दो बॉडी आपस में कोलाइड करें यानी टकराती हैं। तो सिंपल सी बात है, जब दो बॉडी आपस में COLLISION करेंगी तो एक बॉडी दूसरे पर, दूसरी बॉडी पहले पर इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाएगी। और जब इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाएगी तो बेटा सिंपल सी बात है कि वहाँ उनका मोमेंटम भी कैसा रहेगा, सेम रहेगा। यही बात लिखने वाले हैं सबसे पहले पॉइंट नंबर वन में। In each type of COLLISION, कोई भी COLLISION हो, COLLISION के बहुत सारे टाइप होते हैं, लेकिन किसी भी COLLISION में बात करते हैं तो in each type of COLLISION body apply equal and opposite force on each other. That's why their linear momentum remains कांस्टेंट और कंजर्व्ड। तो मोमेंटम कैसा रहेगा उनका? कांस्टेंट रहेगा, कंजर्व्ड रहेगा। आप इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान रखें। जैसे मान लो एक मास है m1, वो चल रहा था u1 से, एक मास है m2, वो चल रहा था u2 से, और COLLISION हो गया, और COLLISION होने के बाद m1 चला है किससे? V1 से, और m2 जो चला है वो किससे चला है बच्चों? V2 से। तो बिफोर COLLISION और आफ्टर COLLISION क्या हो रहा है बेटा? ये वेलोसिटीज की बात है, तो मोमेंटम कांस्टेंट होगा, बोला ना, ये वाली लाइन सबको ध्यान रखें। लीनियर मोमेंटम रिमेन्स कांस्टेंट और कंजर्व्ड। लीनियर मोमेंटम कैसा रहेगा? कांस्टेंट या कंजर्व रहेगा। तो अगर हम इसी के बिहाफ पर बात करते हैं तो बस यहीं से m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 plus m2 v2। ये पहला वाला कॉन्सेप्ट है। किसी भी टाइप का COLLISION हो, 90% क्वेश्चन जो हैं COLLISION के वो इस वाली बात से 100% सॉल्व हो जाएँगे। मतलब 95% क्वेश्चंस में ये वाला कॉन्सेप्ट आपको लगाना ही पड़ेगा। क्या? मोमेंटम कंजर्वेशन। क्योंकि जब भी COLLISION होगा बेटा तो एक दूसरे पर वहाँ इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगा ही लगेगा, और भैया वहाँ मोमेंटम भी सेम ही रहेगा। Before collision, after collision momentum same रहेगा। COLLISION मेनली टू टाइप्स के होते हैं, एक होते हैं इंटरनल COLLISION, एक होते हैं एक्सटर्नल COLLISION। इंटरनल COLLISION जैसे एक्सप्लोजन ऑफ बॉम्ब, जो बॉम्ब के अंदर जो न्यूक्लियस होते हैं वो आपस में COLLISION करते हैं और वो वहाँ से ब्रेक हो जाते हैं, ये होता है एक्सप्लोजन ऑफ बॉम्ब। ये भी मोमेंटम कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट है। एक होता है अपने पास कौन सा वाला कंजर्वेशन, इंटरनल COLLISION में ही एक होता है जैसे firing a bullet from gun, तो वहाँ गन का जो अंदर का स्टार्टर होता है और जो बुलेट है उसके बीच में COLLISION होता है, तभी तो बुलेट आगे बढ़ती है। तो ये इंटरनल COLLISION है। एक्सटर्नल COLLISION क्या है? जैसे कार का बस से COLLISION करना, एक बॉडी का दूसरी से कोलाइड करना, ये सब एक्सटर्नल COLLISION है, बाहरी COLLISION है ये। समझ पा रहे हैं, जिनको अपन देख पाते हैं। तो COLLISION कुछ ऐसे होते हैं जो इंटरनली होते हैं, कुछ बाहर होते हैं, लेकिन सभी टाइप के COLLISION में बेटा जी, सभी टाइप के COLLISION में बेटा जी लीनियर मोमेंटम कैसा रहेगा? कंजर्व्ड रहेगा।
ध्यान रखने वाली बात है, जो न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं, जैसे न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फिजन जो होती हैं, जहाँ हैवी न्यूक्लियस छोटे-छोटे न्यूक्लियस में ब्रेक होते हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी वहाँ से क्रिएट होती है, एटम बम वगैरह का एक्सप्लोजन उसी प्रिंसिपल पर वर्क करता है। उन सभी में इंटरनल कॉलिजन होता है बच्चों, और हर टाइप के इंटरनल कॉलिजन में बच्चों वहाँ पर लीनियर मोमेंटम कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है, उसमें कोई एक परसेंट भी वहाँ पर चेंज नहीं होता है। आप ये सारी बातें अच्छे से ध्यान रखोगे तो यहाँ से बनने वाला क्वेश्चन आपसे जरूर बनेगा और आप अच्छी बातें आराम से फील कर जाओगे। तो क्या सब लोग समझ गए हैं जो मैंने पॉइंट नंबर वन लिखा है? सबसे पहले हर क्वेश्चन में आपको लगभग ये वाला तो लगाना ही होगा, momentum before collision, momentum after collision, ये वाली बात आपको अप्लाई करनी ही होगी और ये मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया है। अब हम पढ़ते हैं कि कौन से कॉलिजन में एनर्जी का लॉस होता है, कौन से कॉलिजन में एनर्जी का लॉस नहीं होता है। एनर्जी का जिनमें लॉस होता है उनको क्या बोलते हैं, एनर्जी का लॉस जिनमें नहीं होता है उनको क्या बोलते हैं। फिर से ध्यान दिला दूँ कि लीनियर मोमेंटम तो हर टाइप के कॉलिजन में कांस्टेंट रहता है, लेकिन एनर्जी कुछ में कांस्टेंट होती है, कुछ में कांस्टेंट नहीं होती है। वो वाली बात पढ़ने वाले हैं। पॉइंट नंबर वन को पॉज करके आपको लिखना है, अच्छे से सारी बातें फील करनी है। अब हम आपको पॉइंट नंबर टू पर लेके चलने वाले हैं। सब लोग ध्यान रखेंगे पॉइंट नंबर टू क्या है। सर पॉइंट नंबर टू में क्या है? पॉइंट नंबर टू में मैं आपको एक स्पेशल सी बात पढ़ा रहा हूं और वो है बेटा coefficient of restitution.
यार ये ये लौंडा कुछ ना कुछ करके मानेगा।
Coefficient of restitution,
देखो ये अपनी चीज कभी नहीं छोड़ता।
coefficient of restitution क्या है सर? ये डिसाइड करेगा कि जब दो बॉडीज आपस में टकराएँगी तो कितनी एनर्जी का लॉस होगा। इस बात को कौन बताएगा सर?
बहुत होता है, बहुत होता है, बहुत होता है,
इस बात को बताएगा कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन।
बहुत होता है, बहुत होता है। मेरे
कृपया ध्यान दें, ऐसी कोई यूनिवर्स में कॉलिजन नहीं है जहाँ दो बॉडी आपस में टकराएँ और एनर्जी का लॉस ना हो। कोई भी यूनिवर्स में ऐसा कॉलिजन नहीं है बच्चा। That's why coefficient of restitution क्या है बच्चों, मैं फील कराता हूँ आपको यहाँ पर। कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बस इतनी सी बात है कि relative velocity, relative velocity after collision upon relative velocity before collision Relative velocity after collision, relative velocity before collision. अब सर क्या है COLLISION के पास, तो वो वाली बात अभी हम समझा देते हैं। जैसे मान लो एम वन मास की बॉडी चल रही थी किससे, यू वन से। एम टू मास की बॉडी किससे चल रही थी, यू टू से। दोनों बेटा उसके बाद COLLISION होता है, एम वन वाली किससे चलेगी बच्चा, वी वन से, और एम टू वाली बॉडी किससे चलेगी मेरे बच्चों, वी टू से चलेगी। तो अब कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन क्या हो जाएगा बच्चों, E is equal to relative velocity after collision, यानी वी टू माइनस क्या करेंगे, वी वन, और relative velocity before collision U one minus U two, और ये कभी नेगेटिव नहीं होगा, दैट्स वाई मैंने इसको मॉड लगा दिया है। ये है E, coefficient of restitution, relative velocity after collision v2 minus v1, relative velocity before collision u1 minus u2। ये है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो ये डिसाइड करेगा कि रिलेटिव वेलोसिटी में चेंज हो रहा है या नहीं, और रिलेटिव वेलोसिटी ये डिसाइड करेगी कि kinetic energy में चेंज हो रहा है कि नहीं, और kinetic energy में चेंज जो है वही इस बात को डिसाइड करेगा कि कौन से टाइप का COLLISION वहां पर हो रहा है। तो मैं आपसे बोल सकता हूं कि कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो है बच्चों, it is heart of, you know heart, heart of किसका हर्ट है ये, COLLISION का। COLLISION में ये समझ डाला तो COLLISION में आपकी लाइफ झिंगा लाला, फिर आपको COLLISION में बराक ओबामा की वाइफ भी नहीं रोक पाएंगी क्वेश्चन सॉल्व करने से। COLLISION में दो बातें नहीं भूलना है, एक तो मोमेंटम कंजर्वेशन, वो तो वेरी सिंपल वेरी सिंपल, और and second thing is relative velocity after collision, relative velocity before collision का ratio, this is called coefficient of restitution. कोई तुमसे पूछे क्या कि what is coefficient of restitution, sir coefficient of restitution is the is the factor which decide the change in relative velocity due to collision. Coefficient of restitution एक फैक्टर है, एक वैल्यू है जो इस बात को डिसाइड करती है कि COLLISION के बाद वेलोसिटी में चेंज होगा तो कैसे होगा, किस तरीके से बातें होंगी, इस बात को डिसाइड करता है coefficient of restitution. Coefficient of restitution जो है वो ये डिसाइड करता है कि एनर्जी में लॉस होगा या नहीं होगा। अब अगर कोई बोले कि इसकी वैल्यू क्या है, तो it is the ratio of relative velocity after collision to relative velocity before collision. इसको याद कर डाला तो COLLISION में क्या बोले, लाइफ झिंगा लाला। अब ये COLLISION डिसाइड कर, ये कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन ये डिसाइड करेगा कि किस टाइप का COLLISION है। क्लियर? तो पॉइंट नंबर टू में मैंने very most handsome coefficient of restitution को आपको एक्सप्लेन किया है। सारी बातों को ध्यान रखना है, फील करना है, पॉज करके स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर उसको फील करने के बाद ही वीडियो में आगे बढ़ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर थ्री और फील करते हैं। कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन हो गया। अब इसके अकॉर्डिंग हम टाइप ऑफ COLLISION पढ़ेंगे। देखो मैं क्या लिख रहा हूं, अकॉर्डिंग टू ई, ई बोले तो coefficient of restitution, types of collision. E के अकॉर्डिंग COLLISION के टाइप क्या क्या हैं वो फील करते हैं। सबसे पहले नंबर ए लिखेंगे अपन, परफेक्ट इलास्टिक, या बेटा ओनली इलास्टिक ही बोल देंगे तो समझ लेना कि वो परफेक्ट इलास्टिक ही बोल रहे हैं। और क्या है ये, COLLISION. तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं elastic collision. Sir elastic collision क्या होते हैं? इलास्टिक COLLISION में सबसे पहली बात तो ये है कि इनके लिए ई की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। दूसरी बात, जब ई वन हो जाएगा बच्चों तो फिर U one minus U two is equal to हो जाएगा V two minus V one. अरे भाई ई की वैल्यू क्या है? ई की वैल्यू तो यही तो थी ना, V two minus V one upon U one minus U two, यही तो ई की वैल्यू थी। यस सर। अब इस ई की वैल्यू हो जाएगी वन, तो ये भैया इधर आ जाएंगे, तो U one minus U two is equal to V two minus V one. इसका मतलब क्या है कि आफ्टर, बिफोर COLLISION जो वेलोसिटी है वो किसके इक्वल है बेटा, आफ्टर COLLISION के वेलोसिटी के इक्वल है। इसका मतलब रिलेटिव वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं हुआ है, और रिलेटिव वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं हुआ है मेरे बच्चों, तो यहाँ पर बॉडी की जो kinetic energy होंगी, kinetic energy जो होंगी बॉडी की, वो भी कैसी रहेंगी, कांस्टेंट रहेंगी। इट मीन्स अपन बोल सकते हैं कि here no loss in energy.
Here no loss in energy. तो परफेक्ट इलास्टिक COLLISION या इलास्टिक COLLISION कौन होते हैं बच्चों? फर्स्ट ऑफ ऑल कि उनके लिए ई की वैल्यू कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन क्या होता है? वन होता है। मींस COLLISION से पहले की रिलेटिव वेलोसिटी बाद की रिलेटिव वेलोसिटी इक्वल होती हैं। इट मींस उनकी kinetic energy भी कांस्टेंट होती है। मींस उनकी एनर्जी में कोई लॉस नहीं होता है। और भैया मोमेंटम तो पहले भी कांस्टेंट था। मोमेंटम के बारे में तो हमने आपको पहले ही बता दिया है कि भैया मोमेंटम तो हर टाइप के COLLISION में कांस्टेंट होता है, कंजर्व होता है। तो इलास्टिक COLLISION ओनली वन ऐसा COLLISION है जिसमें बॉडी की kinetic energy भी कंजर्व रहती है मोमेंटम के साथ साथ। बेटा जी जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि इस पूरे यूनिवर्स में ऐसा कोई भी COLLISION नहीं है कि भैया COLLISION हो, टकराव हो और एनर्जी का लॉस ना हो। क्या ये बात प्रैक्टिकली पॉसिबल है भला? नहीं है। कुछ ना कुछ एनर्जी में चेंज तो होगा ही होगा। इसलिए हम इन दो COLLISION को आइडियल कंडीशन में मानते हैं। एक तो मानते हैं कि motion of free electron inside the conductor, जो कंडक्टर होते हैं, मेटल्स होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर होते हैं, उनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स रैंडम मोशन करते रहते हैं, एक दूसरे से COLLISION करते रहते हैं और ये माना जाता है कि उनके COLLISION में किसी टाइप का कोई लॉस नहीं होता है एनर्जी का। या फिर इसके अलावा जो गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं, आइडियल गैस के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, उनके COLLISION को भी इलास्टिक मानते हैं, बोलते हैं कि उनमें भी कोई एनर्जी का लॉस नहीं होगा। लेकिन प्रैक्टिकली कोई भी COLLISION परफेक्ट तरीके से इलास्टिक नहीं हो सकता, थोड़ा बहुत एनर्जी का लॉस चेंज सभी में पॉसिबल है। क्या बात क्लियर हो रही है? लेकिन फिर भी अगर तुमसे कोई एग्जाम्पल पूछेगा तो आपको क्या बोलना है? एग्जाम्पल ऑफ COLLISION में, इलास्टिक COLLISION में collision of free electron in conductor, collision of gas molecules of ideal gas. ठीक है बेटा, इनको मान लेना है। तो ये बात थी हमारी सबसे पहली बात, बात जिसमें हमने आपको बताया व्हाट इज परफेक्ट इलास्टिक या ओनली इलास्टिक COLLISION, जहां ई की वैल्यू वन होती है, kinetic energy भी कांस्टेंट होती है, एनर्जी में किसी टाइप का कोई लॉस नहीं होता, मोमेंटम तो कांस्टेंट होता ही होता है। ये पहले टाइप का COLLISION था। क्लियर? आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, पॉज करेंगे, अच्छे से फील करेंगे। ये पहला वाला पॉइंट था। अभी हम और भी बातें आपको सिखाने वाले हैं।
हम्म, अब हम बात करते हैं नंबर बी, दूसरा वाला COLLISION जो है वो है इनइलास्टिक COLLISION। इनइलास्टिक जो COLLISION होता है बच्चों, इसमें क्या-क्या बातें हैं वो फील करो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें यही है कि हेयर ई की जो वैल्यू है वो जीरो से बड़ी होती है और वन से छोटी होती है। यहाँ ई की वैल्यू जीरो एंड वन के बीच में होती है। अब जीरो और वन के बीच में जैसे मान लो ई की वैल्यू वन बाई टू है, तो one by two is equal to क्या हो जाएगा बेटा, V two minus V one upon U one minus U two, है ना। अब बताओ ये इधर जाएगा तो U one minus U two is equal to क्या हो जाएगा, two V one minus V two minus V one हो जाएगा। यानी आप देख रहे हो कि यहाँ पर U one minus U two उससे क्या है, डबल है। इसका मतलब आप इसमें ये वाली बात कह सकते हैं ना कि भाई U one minus U two यानी बिफोर COLLISION रिलेटिव वेलोसिटी ज़्यादा होगी और V two minus V one यानी आफ्टर COLLISION रिलेटिव वेलोसिटी कम होगी। यानी बिफोर COLLISION की जो वेलोसिटी है वो ग्रेटर देन है आफ्टर COLLISION से। यानी आप समझ पा रहे हो कि COLLISION के बाद रिलेटिव वेलोसिटी में लॉस हो रहा है, तो फिर यहीं पर हम बोल सकते हैं ना कि लॉस इन किसमें, kinetic energy में। यानी kinetic energy में भी क्या हो जाएगा, फिर उसके साथ साथ लॉस हो जाएगा। यानी हम यही बोल सकते हैं ना कि जो kinetic energy है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, तो kinetic energy भी कांस्टेंट यहां पर नहीं होगी बेटा। ये है kinetic energy में कोई चेंज नहीं होगा। मोस्टली ऑल COLLISION इसी टाइप के होते हैं, कुछ कॉलिजन्स को छोड़ दिया जाए तो, क्योंकि कुछ ना कुछ एनर्जी में लॉस हो जाएगा। तो भाई मोमेंटम तो यहाँ कांस्टेंट रहेगा, लेकिन kinetic energy में कोई चेंज नहीं होगा। kinetic energy यहाँ पर कांस्टेंट रहेगी नहीं रहेगी बेटा, उसमें चेंज हो जाएगा, लेकिन मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा। ध्यान दीजिए, मोमेंटम कंजर्व रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, kinetic energy में चेंज होगा, क्योंकि यहाँ आपने देखा है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग हमने इस बात को फील कराया है आपको और सारी बातों को अच्छे से समझाया भी है। क्लियर? तो आप लोग ध्यान रखेंगे कहाँ क्या क्या कांस्टेंट हो रहा है, कैसे कैसे कांस्टेंट हो रहा है, वो सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। Is that clear? Okay. अभी हमने पॉइंट नंबर बी को एक्सप्लेन किया है, अभी हम थर्ड वाला इलास्टिक COLLISION करने वाले हैं। तो नंबर सी अब अपन पढ़ने वाले हैं COLLISION में। और बेटा नंबर सी है हमारे पास perfect inelastic, perfect inelastic.
परफेक्ट इनइलास्टिक COLLISION है ये वाला पार्ट, इसको फील करते हैं बेटा। सबसे पहली बात तो कि परफेक्ट इनइलास्टिक COLLISION में ई की वैल्यू क्या हो जाती है? जीरो। सर ई क्या है? ई है v2 minus v1 upon u1 minus u2, और इसको क्या बोल दिया है क्वेश्चन ने? जीरो बोल दिया है। ये भैया जीरो में चले जाएँगे तो यहां से बात क्लियर होके आई है कि v2 is equal to क्या है? v1। यानी आप समझ रहे हैं कि after collision, after collision velocity become equal, velocity after collision दोनों की इक्वल हो जाएंगी। मतलब हम बोल सकते हैं bodies joint to each other. COLLISION के बाद बॉडीज आपस में जॉइंट हो जाती हैं, उनकी वेलोसिटी इक्वल हो जाती है। इस टाइप के कॉलिजन्स को क्या बोलते हैं बच्चा? परफेक्ट इनइलास्टिक बोलते हैं। मतलब अभी भी अगर आपसे कोई पूछे कि क्या kinetic energy सेम होती है, तो आप बोलोगे ना, kinetic energy कांस्टेंट नहीं होती। बेटा COLLISION के बाद देखो इनकी ट्रिक बहुत ही सिंपल सी है। COLLISION के बाद बॉडी आपस में जॉइंट हो जाती हैं, मतलब हम तो डूबेंगे ही सनम, आपको भी लेकर डूबेंगे, यानी जो करेंगे साथ साथ करेंगे, रिश्ता बन जाता है इनके बीच में। तो भैया ये वाला COLLISION की तो बड़ी सिंपल सी ट्रिक है पहचानने की आइडेंटिटी कि जिन COLLISION में COLLISION के बाद बॉडी आपस में जॉइंट हो जाती है, ऐसे कॉलिजन्स को अपन क्या बोलते हैं? परफेक्ट इनइलास्टिक COLLISION बोलते हैं। Is that clear? Any problem? I hope so कि नो प्रॉब्लम। क्लियर? फटाफट से आप इसका खींच मेरी फोटो वाले गाने से स्क्रीनशॉट लें, पॉज करें, अच्छे से फील करें, तब इसको समझें। ये जो परफेक्ट इनइलास्टिक COLLISION है बेटा, इसके एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल में हो सकता है, एग्जाम्पल में collision of electron and proton. अब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों में अट्रैक्शन होगा, दोनों एक दूसरे से जॉइंट हो जाएंगे। This is perfect inelastic collision. Collision of bullet into wooden block. अगर कोई हमारे पास लकड़ी का कोई ब्लॉक है और वुडन ब्लॉक है, उसमें अगर कोई बुलेट COLLISION करेगी तो वो उसमें ही धंस जाएगी। तो ये जो COLLISION होगा ये भी परफेक्ट इनइलास्टिक होगा। मतलब सौ बातों की एक बात ना यार, चलती गाड़ी में बंदर का कूद जाना, हाँ सर ये भी उसी का COLLISION होगा। तो जैसे क्या बोला मैंने आपको कि सौ बातों की एक बात इतनी सी है कि जहां जहां COLLISION होते टाइम बॉडीज आपस में जॉइंट हो जाएं, ज्वाइंट कर जाएं एक दूसरे को, उसको अपन क्या बोलते हैं? उसको अपन बोलते हैं COLLISION। कौन सा वाला? परफेक्ट इनइलास्टिक वाला। क्या आप लोग समझ पा रहे हैं मेरी बात को? बहुत अच्छे से सारी बातें एक्सप्लेन कर सकते हैं, आप फील कर सकते हैं। फटाफट से इस बात को नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो तीन टाइप के COLLISION थे बेटा, मैंने बताया आपको, एक बार फिर से फील कराऊंगा आपको COLLISION के बारे में सारी बातें। COLLISION के बारे में एक बार फिर से फील करने आ गए हैं बेटा, ध्यान से समझेंगे। COLLISION कोई भी टाइप का हो, पहली बात तो ये है कि उसमें मोमेंटम जो रहेगा, लीनियर मोमेंटम जो रहेगा, वो तो हर COLLISION में कैसा रहेगा बच्चों? कांस्टेंट रहेगा, चाहे वो किसी भी टाइप का COLLISION क्यों ना हो, मोमेंटम तो कांस्टेंट रहेगा। अब हम बात करने आ गए हैं COLLISION के दूसरे वाले फैक्ट को एनालाइज करने वाले हैं। तो COLLISION में एक तो हमारे पास होता है इलास्टिक COLLISION, एक होता है हमारे पास, पूरी बात को करने के बाद माइंड मैप बना रहे हैं, इन इलास्टिक COLLISION, और एक होता है बच्चा हमारे पास perfect inelastic COLLISION, perfect inelastic. तीनों बातों को फील करते हैं बेटा। जो इलास्टिक COLLISION होता है वहां पर ई की वैल्यू क्या रहेगी बच्चों? वन रहेगी। जो इन इलास्टिक COLLISION होगा बेटा वहां ई की वैल्यू क्या रहेगी बेटा जी? जीरो और वन के बीच में रहेगी। और जो परफेक्ट इन इलास्टिक COLLISION होगा बेटा जी वहां ई की वैल्यू क्या रहेगी? जीरो रहेगी। इसके अलावा और क्या-क्या बातें हैं? इसके अलावा बात यह है कि इस वाले COLLISION में रिलेटिव वेलोसिटी जो है वो बिफोर COLLISION और आफ्टर COLLISION क्या रहती हैं? सेम रहती है। यहां पर क्या है, रिलेटिव वेलोसिटी जो है वो बिफोर COLLISION ज्यादा रहती है और आफ्टर COLLISION जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो कम हो जाती है। ये वाली बात ठीक है। देखो सारी बातें फैक्ट्स में लास्ट में आपको एक साथ एनालाइज कर रहा हूं। और यहां क्या होता है सर, यहां रिलेटिव वेलोसिटी बाद की जीरो हो जाती है, मतलब बॉडी आपस में जॉइंट हो जाती है। तो भाई सिंपल सी बात है, यहां पर बॉडी अगर रिलेटिव वेलोसिटी सेम हो जाती है तो बोलेंगे no loss in kinetic energy. Kinetic energy में कोई लॉस नहीं होता है, प्रैक्टिकली ऐसे COLLISION पॉसिबल नहीं है। यहां पर बेटा जी जब वेलोसिटी कम हो रही है मतलब लॉस होगा किसमें, kinetic energy में। और यहां पर भी बेटा लॉस होगा kinetic energy में। हो सकता है kinetic energy जीरो भी हो जाए, दोनों बॉडी रेस्ट में भी आ जाए, लेकिन जो भी करेंगी साथ में करेंगी। ये सब बातें आपको ध्यान रखनी है। किसी भी टाइप का COLLISION में ये बातें आपको फैक्ट को ध्यान रखना है। खींच मेरी फोटो वाले गाने से इसका भी स्क्रीनशॉट लें, पूरी तरीके से वीडियो को पॉज करके पहले पूरी बात का फील लें, अच्छे से समझें सारी बात को, क्या क्या कैसे कैसे होता है, और सारी बातें यहीं पर फिनिश हो गई हैं इसी टॉपिक में। सभी बच्चे अच्छे से फील करें इस बात को, बहुत अच्छे से फील करें सारी बात को। हम्म, अब अपन आगे बढ़ते हैं और फील दिलाते हैं आपको। देखो जी, वही सारी बातें, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन मैंने सब आपको फील करा दिया है, तो अब तो टेंशन लेने की बात है ही नहीं, सब सिखा दिया है मैंने आपको। इलास्टिक COLLISION वगैरह सब मैंने समझा दिया, सब मैंने आपको समझा दिया है, ये सब समझा दिया है। हम्म। अब इससे पहले एक कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको फील कराता हूं सर। उस कॉन्सेप्ट का नाम है head on elastic collision. Head on elastic collision, head on elastic collision क्या है? हेड ऑन इलास्टिक COLLISION में बेटा, हेड ऑन इलास्टिक COLLISION में ये है, जैसे मान लो एक मास है m, ये चल रहा था u1 से, एक और सेम मास था m, वो चल रहा था u2 से। अगर इनमें हेड ऑन इलास्टिक COLLISION होगा तो बेटा जो पहले वाला है m मास, उसकी वेलोसिटी हो जाएगी कौन सी वाली, यू, ये वाली हो जाएगी u2, और दूसरे वाला जो है m मास, उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, पहली वाली हो जाएगी, यानी u1 हो जाएगी। मतलब दो इक्वल बॉडी, दो इक्वल मास जब एक दूसरे से हेड ऑन इलास्टिक COLLISION करते हैं तो पहले वाली बॉडी की वेलोसिटी दूसरी हो जाती है, दूसरे वाले बॉडी की वेलोसिटी पहली हो जाती है। मींस उनकी वेलोसिटीज आपस में एक्सचेंज हो जाती हैं बच्चा। ये होता है हेड ऑन इलास्टिक COLLISION। ध्यान रखें, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छे से आप सारी बातों को सीधे-सीधे अप्लाई कर सकते हैं। What is head on elastic collision? If two bodies of same mass collide in elastic way Then they exchange their velocity to each other. दोनों एक दूसरे से अपनी वेलोसिटी को यहाँ पर क्या कर लेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे। इसको बोलते हैं बच्चा head on elastic collision. Collision के रिगार्डिंग ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा COLLISION से रिगार्डिंग बेटा बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको फील कराएंगे हम नेक्स्ट क्लास में। इस क्लास में मैंने आपको पूरे COLLISION को अच्छे से एक्सप्लेन किया है, सारी बातें आपको समझाई हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं न्यूमेरिकल्स कराऊंगा COLLISION पर, तो उस क्लास को देखना जुड़ना ना भूलें। बहुत ही फीलेबल क्लास रहेगी आपके लिए, बहुत अच्छे से आपको सारी बातें फील कराई जाएंगी। तो बने उस क्लास में भी इस क्लास की तरह। वीडियो पसंद आए तो शेयर करना ना भूलें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें, वो भी अच्छे से सीख सकते हैं सारी बातें और बहुत अच्छे से आपको फील दिला सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, इसी तरीके से हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और पढ़ते रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।